हेलो बच्चों, मैं हूं नैन्सी मैम Hindi क्लास के साथ। और मेरा नाम तो आपको पता है कि मैं कौन हूँ। यस, मैं आपकी अपनी नैन्सी मैम। तो सबसे पहले ये बताओ बच्चों कि आप लोग कैसे हो, क्योंकि मुझे जानना है कि आप लोग कैसे हो। I hope कि आप लोग बहुत अच्छे हो और आपकी नैन्सी मैम भी क्या है, बहुत अच्छी हैं, लेकिन और भी अच्छी हो सकती हैं। अभी तो फिलहाल क्वारंटाइन में है, ठीक है। कुछ दिन के बाद मैं बाहर आ जाऊंगी तो आप लोगों को अच्छी तरह से आप लोगों को ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड में मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है। और कुछ अच्छे अच्छे पिक्चर्स के साथ आपको समझा करके अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है। अभी तो फिलहाल मैं क्वारंटाइन हूँ, एक रूम में हूँ और मेरे पास कुछ भी नहीं है आप लोगों को पढ़ाने के लिए, कुछ अच्छे से एग्जाम्पल देने के लिए, ठीक है बच्चों। तो कोई बात नहीं, हम लोग ऐसे ही पढ़ेंगे, ठीक है। मैं कोशिश करूंगी कि I hope कि मैं जो भी पढ़ाऊं आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा, ठीक है। तो अभी मैं होम क्वारंटाइन हूँ, मैं भी बाहर निकली थी ना, तो जो लोग पॉजिटिव थे ना मैं उनके साथ में थी, तो इसीलिए कहीं मेरी तबीयत ना खराब हो जाए, इसीलिए मैं अपने आप को अच्छी तरह से केयर कर रही हूँ। इसीलिए बच्चों आप अपने मम्मी पापा का बात सुनेंगे, हमेशा मास्क लगाएंगे, ठीक है, और हाथ सैनिटाइज करते रहेंगे, बाहर ज्यादा नहीं खेलना है, किसी को टच नहीं करना, ठीक है। तो आपको बच के रहना है, रहेंगे ना, प्रॉमिस करो, आपको बच के रहना है और हमेशा नैन्सी मैम के साथ जुड़े रहना है। ओके ओके बच्चों, तो हम लोग पढ़ना शुरू करें क्योंकि बहुत पढ़ना है, ठीक है। तो लास्ट क्लास में बच्चों आपने, आपको पता है कि आपने क्या पढ़ा था? यस, आपने पढ़ना सीखा था बीस के डेट में स्वर। आ से आह को क्या बोला जाता है बच्चों? स्वर। ओके बच्चों, तो आ से आह को स्वर बोला जाता है। आपने अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अह पढ़ना सीखा था। इसको बोला जाता है स्वर। अगर मैं बोलूंगी स्वर लिखो तो आप आ से आह तक लिखेंगे, ओके। और अगर मैं बोलूं, और यही आपका होमवर्क मिला था, ठीक है। और अगर मैं बोलूं व्यंजन लिखो, ये भी मैंने बीस तारीख को मैंने पढ़ाया था।
व्यंजन लिखो बोलूँगी तो मतलब कि क से ज्ञा तक। सिर्फ़ बोलूँगी व्यंजन लिखो तो क्या से कहाँ तक लिखना है? क से लेकर के ज्ञा तक। ओके बच्चों, समझ में आया? तो व्यंजन को ही क से ज्ञा तक बोला जाता है। ठीक है ना? अब ये है क, ख, ग, घ, अंगा। तो एक लाइन में टोटल फाइव तक लिखना है। One, two, three, four and five. Five ये नहीं कि फोर तक लिखो, फाइव को नीचे कर दो तो फिर लाइन गड़बड़ हो जाएँगे। ठीक है? तो नया जो लेटर आपका शुरू होंगे, च, छ, ज, झ, या, यानी कि एक साउंड वाले को एक जगह लिखना है। क, ख, ग, घ, अंगा, फिनिश। च, छ, ज, झ, इ, फिनिश। ट, ठ, ड, ढ, न, फिनिश। त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म म पे स्टॉप करना है। या, र, ल, व, श, ये क्या है? षष्टकोण वाला सा, ये सब्ज़ी वाला सा, तीनों सा है। ओके, ये सलजम वाला सा, ये षष्टकोण वाला सा, और ये क्या है? सब्ज़ी वाला सा। ये श है, इसमें टंग ऊपर होते हैं, ये स है, इसमें टंग नीचे की ओर होते हैं। ह अच्छा तरह ज्ञान। तो ये है आपके व्यंजन, क से ज्ञा तक। ओके, इसी की आपको होमवर्क भी मिली थी। ठीक है, तो आज हम लोग बुक पढ़ना सीखेंगे। कॉपी को मैं कर देती हूँ साइड। ये वाली बुक देख लो आप लोग, प्रवेश भाषा माधुरी की बुक है। ओके, दिख रहा है भाषा माधुरी की बुक? तो मैं कवर नहीं की हूँ, आपको इसको अच्छी तरह से कवर करना है। जैसे आप कपड़ा पहनते हो, कहीं बर्थडे पार्टी में, कहीं शादी में आप जाते हो तो इसको बहुत अच्छे से अपने आप को तैयार करते हो, तो इसको भी बहुत अच्छी तरह से तैयार करना है। ओके बच्चों, तो ये है भाषा माधुरी की बुक। हम लोग इसको ओपन करते हैं। अंदर में भी आपको नाम लिखना है, ठीक है। बाहर में तो आप कवर लगा लिए, स्टिकर लगा लिए, नाम लिख लिए, क्लास लिख लिए, सेक्शन लिख लिए, और अंदर में भी लिखना है। कहीं आपकी पेपर फट गई तो आपको उसका नाम लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये रहा आपके बुक। ये है स्वर। स्वर यानी कि आ से आ तक, मैंने बताया ना कॉपी में, स्वर आधा स वर स्वर, स्वर मतलब आ से आ तक। ये पेज नंबर कितने हैं आपके, यहाँ देखो लिखी हुई है पेज नंबर थ्री। ओके, यहाँ पे नीचे बॉटम में दी हुई है पेज नंबर थ्री। अब क्या लिखा हुआ है इसको हम लोग पढ़ें। चित्र के नाम के पहले अक्षर पर गोला लगाना है। अब जो ये चित्र आपको दिख रहे हैं, इसका नाम कैसे होता है, कहाँ से शुरू होती है, उसके नाम का अक्षर पर गोला लगाना है। तो एग्जाम में भी आ सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन, तो इसलिए पढ़ना है। अब ये देखो, ये क्या है? यस, ये है पोमोग्रेनेट, यानी कि अनार। तो अनार किससे होते हैं? अ से अनार होते हैं। किससे होते हैं? अ, यानी कि छोटा। ढूंढो इसमें, वन टू थ्री, यहाँ पे तीन आपको अक्षर दिए गए हैं। इसमें छोटा कौन सा है? ये है कि ये है कि ये है। तो छोटा आ है तो इसमें पहले से ही राउंड बने हुए हैं, तो आप इसको पेंसिल से दोबारा भी कर सकते हो जानने के लिए। ओके, अब ये क्या है? आ से आम। क्या होता है बच्चों? आ से आम, आ यानी कि ये वाला आ। तो आ से आम होता है तो मैंने इसको सर्कल कर दिया। ई से इमली। अब ई खोजो कहाँ है? ये है ई? नहीं। ये है ई? हाँ। ये है ई? नहीं नहीं। ये कौन सा है बच्चों? ये। तो छोटी ई से इमली, इसको क्या करना है? गोला बनाना है। यहाँ लिखा है ना, पहले अक्षर पर गोला बनाए। किस पहले अक्षर पर? चित्र के नाम के पहले अक्षर पर। ये जो चित्र है इसके नाम के ई से इमली होता है, आ से आम, अ से अनार। ओके, तो जिससे आपको होता है वही आपको करना है। ये क्या होता है? बड़ी से ईख, बड़ी ई। तो बड़ी ऊ ढूंढो, ये बड़ी ई है, नहीं ये बड़ी ई है, नहीं ये है बड़ी ई। तो इसको मैंने क्या किया? सर्कल कर दिया, यानी कि गोला बना दिया। छोटा ऊ से उल्लू, ये क्या है? उल्लू। अब ये ऊ है छोटा ऊ, नहीं ये छोटा ऊ है, नहीं ये है छोटा ऊ। तो इसको क्या करना है? सर्कल बनाना है। ओके, ये क्या है? बड़ी ऊ से ऊन, ये बड़ी ऊ है, नहीं ये है, नहीं यस ये है। इसको मुझको सर्कल बना दिए। ठीक है, ये है री से ऋषि, आ उ बड़ी उ, और ये है री। तो इसको क्या करना है? सर्कल बना देना है। ए से एड़ी, ये है ए, नहीं ये है ए, नहीं ये है ए। वेरी गुड, तो इसको आपको सर्कल बनाना है। ओके, और ये है ऐसे ऐनक, ये है ए, नहीं ये तो अ है, ये है ए, नहीं ये तो ओ है, ये है आई। तो इसको मैंने क्या किया? सर्कल बना दिया। तो ये पेज नंबर कहाँ पे था? थ्री में। और ये क्या है? स्वर। स्वर यानी कि आ से आ तक। तो सबसे पहले बच्चों कहीं भी कॉर्नर में आपको डेट लगानी जरूरी है, C W two two twenty two four and twenty one. ये मैं डेट हमेशा देखूंगी क्योंकि स्कूल तो खुलेगा ही। आपको क्या लग रहा है स्कूल आपको नहीं आना पड़ेगा? नहीं, ये जल्दी ही ठीक हो जाएंगे सब कुछ। बस आप अपने आप को बचा के रखो, स्कूल आपको आनी है और आपको ये मैं डेट देखूंगी। ठीक है, तो ये आपके फिनिश हो गए। इसका पेज को मैं करती हूँ टर्न। ओके, ये हो गए आपके पेज टर्न। ओके, ये है पेज नंबर फोर। यहाँ देखो पेज नंबर फोर लिखी हुई है। अब है ये ओ से ओखली, ये है ओ, नहीं उसी के क्वेश्चन आधा थे। ओ से ओखली, ये औ से औरत, यहाँ है औ, और ये है अंग से अंगूर, ये नहीं है अंग, ये भी नहीं है अंग, ये है मुझको अंग। अब ये देखो आह कहाँ लिखी हुई है, तो आह यहाँ लिखी हुई है। मिल गए।
तो अ से आपको क्या बनाना है? ये वाला सर्कल। अब ये क्या है? स्वर अक्षर क्रम से लिखें। तो अब ये है एग्ज़ाम की तरह ऐसे ही क्वेश्चन आपको दिया रहेगा। यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स खाली है। तो जो नहीं है उसको आपको क्या करना है? लिखनी है। जैसे छोटा है, बड़ा आ नहीं है, ठीक है, छोटी ई है, बड़ी ई नहीं है तो उसको लिखना है। छोटा ऊ है, बड़ा ऊ नहीं है, लिखना है। री लिखा है, ए लिखना है, लिखा हुआ है। आय नहीं लिखा, आय आपको लिखना है। ओ लिखी हुई है, और नहीं है, अंग लिखी हुई है, अह नहीं है। तो ये क्या है आपकी homework two two twenty two four twenty one के ये हैं आपके होमवर्क। ओके, एक चीज तो ये मैंने आपको होमवर्क में दे दिया। अब होमवर्क है बहुत ज्यादा, ठीक है, तो आपको करना है, लेकिन होमवर्क तो ज्यादा है लेकिन है बहुत इजी। अब ये है व्यंजन। व्यंजन का मतलब क से लेकर के ज्ञा तक। ओके, तो ये भी है पूरा आपका homework two two twenty two four and twenty one. चित्र के नाम के पहले अक्षर पर गोला लगाएँ। तो आपने स्वर का तो गोला लगा लिया। स्वर क्या था आपके? आ से लेकर के आह तक था, ठीक है। तो आपने चित्र के नाम के पहले अक्षर पर गोला लगा लिया है, लगाया ना। अब आपको क्या करना है? व्यंजन यानी कि चित्र के नाम के पहले अक्षर पर आपको गोला लगाना है, ठीक है। मैं पहला लगा देती हूँ, क से कमल, तो क से कमल पर मैंने राउंड बना दिया, ठीक है। ख से खरगोश, खा कौन सा? ये खा है नहीं, ये है खा, ये नहीं है खा, खा से खरगोश, तो गोला बना दिया। तो इस तरह से आपको कहाँ तक करना है? पूरा व्यंजन यानी कि क से ज्ञा तक। तो होमवर्क में आपका क्या है? पेज नंबर फाइव होमवर्क है। पेज नंबर सिक्स, जब तक आपके क्या नहीं आ जाते, ये वाले ज्ञा नहीं आ जाते, तब तक आपके होमवर्क है। ओके, बस राउंड करना है, कुछ नहीं है। राउंड करने के लिए आपको ज्यादा मेहनत करनी नहीं है। तो ये एक्चुअली ये बुक नहीं है तो थोड़ी सी टर्न होने में दिक्कत हो रही है। तो page number six, page number seven, page number ये रहा आपके एट, ठीक है, ये सेवन और ये रहा पेज नंबर एट, ठीक है। व्यंजन लिखना है, व्यंजन अक्षर क्रम में लिखें। क है, ख नहीं है, ग है, घ नहीं है, तो जो नहीं है वो भी आपको लिखना है। ओके, ये होमवर्क क्या हो गया आपके? Two two twenty two, four twenty one. Yes बच्चों, होमवर्क बहुत ज्यादा है क्योंकि जो आप पढ़ चुके हो उसका होमवर्क तो ज्यादा रहेगा। ठीक है, आपने एलकेजी में पढ़ लिया है तो इसीलिए मैं इसका होमवर्क को ज्यादा दे रही हूँ। ठीक है, तो I hope कि आप उसको बहुत अच्छी तरह से करेंगे। बहुत इजी है, बस सर्कल करना है, उसमें आपको थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से आपको दस मिनट में ही सारे सर्कल हो जाएंगे। ठीक है, लिखने वाला काम मैं बहुत कम दे रही हूँ, अभी नहीं दूंगी फिलहाल। ठीक है, तो ये Hindi के हैं, कम लिखना है इसीलिए मैं आपको दे रही हूँ। ठीक है, आप ये मत सोचो कि मैम बहुत ज्यादा होमवर्क देती हैं। बच्चों आपको डरने की जरूरत नहीं है, मैम देती जरूर है लेकिन आपके भले के लिए देती हैं, अच्छे के लिए देती हैं। ठीक है, तो ये बुक कर देती हूँ मैं साइड। आपकी एक बुक और है, सहज Hindi रचना की बुक है। ठीक है, ये क्या है, ये भी आपको Hindi में पढ़ना है, सहज Hindi रचना प्रवेश। क्या है? सहज Hindi रचना प्रवेश। तो ये भी बुक ले लो, ये भी आपकी Hindi की बुक है। ठीक है, इसको टर्न करती हूँ, इसको मैं भी आपको अपना नाम लिखना है अच्छी तरह से। ठीक है, सुंदर सुंदर नाम, क्लास और सेक्शन। आप इसको टर्न करो, ये भी बहुत इजी है। इसके भी मैं स्वर का मैं बताऊंगी। ठीक है, व्यंजन आपको करनी है। ओके, तो सबसे पहले आपको डेट लगानी है C W two two twenty two four twenty one. बहुत इजी है, आ से आ तक का ही केवल होमवर्क है, ज्यादा है नहीं, तो इसीलिए आप इसको इजीली कर सकते हो। यहाँ पे लिखी हुई है अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई। ओके, यहाँ पर यहाँ तक लिखी हुई है। क्वेश्चन क्या है आपके, पहला वर्ण लिखकर चित्रों के नाम को पूरा करना है। पहला वर्ण, अब यहाँ से जो पहला है अ से अनार, जो अभी आपने पढ़ा है, तो पहला वर्ण क्या है, ये अ, छोटा वाला अ, अ से अनार, आ से आम, बस छोटे ई से इमली, यहां से ये लिखते जाओ। अब बड़ी ई का बारी है, बड़ी ई से ईख, ठीक है, ये रहा। छोटा उ से उल्लू, ठीक है, बड़ा उ से ऊन, री से ऋषि, ऐसे ही फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे एग्जाम में। ओके, री से ऋषि, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, ये किस पेज नंबर पे था, पेज नंबर थ्री में। टर्न करूं, ये अच्छा से आप लोग देख लो। अ से अनार, आ से आम, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से ईख, छोटा उ से उल्लू, बड़ा उ से ऊन, री से ऋषि, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक। ठीक है, आगे देखो, ये रहा। यहाँ ओ औ अंग आ है चैप्टर टू में। ठीक है, बोलने के लिए चैप्टर टू है, लेकिन आपके स्वर ही हैं। ठीक है, तो ओ से ओखली, औ से आपको तो लिखना आता है, मुझसे बोलने भी आता है, औरत, अंग से अंगूर नहीं आता तो यहाँ से देख लो एक एक करके जो हो गया उसको टिक मारते जाओ। ठीक है, अब आह मतलब कुछ नहीं, ऑलरेडी लिखी हुई है। ठीक है, लिखी हुई है ना। अब इसका होमवर्क को तो मैं बता देती हूँ, बाकी आपको बनाना पड़ेगा। यहाँ देखो, प्रत्येक चित्र को सही वर्ण से मिलाओ। अब ये क्या है, बड़ी से इमली होती है कि छोटी से इमली होती है? छोटी से इमली होती है। देखो अगर याद नहीं है तो आप यहाँ देख सकते हो पेज टर्न करके, छोटी से इमली, ये वाली छोटी से इमली। ठीक है, तो छोटी आपको यहाँ पे खोजना है, छोटी कहाँ है। अब ये मिल गया मुझको छोटी ही, तो इसको क्या करना है, यहाँ पर लेके जाना है। ठीक है, छोटा ये क्या है, छोटा उसे उल्लू, ये है छोटा उ। ओके, यहाँ पे स्टार बना है, आप स्टार को भी लेके जा सकते हो। ओके, स्टार को, ये है ऐनक, ऐ, तो आप स्टार को लेके जाओ, ऐनक। ओके, ये है आम, यहाँ पे स्टार बनी है, आ, यहाँ लेके जाओ। क्या है, बड़ी उ से ऊन, बड़ी ऊ कहाँ है, स्टार को लेके जाओ यहाँ पर। ये क्या है, अंग से अंगूर, अंग कहाँ है, यहाँ पर। ठीक है, तो ये हो गया आपके क्लास वर्क। ठीक है, तो जो भी आपने स्वर में पढ़ा है सेम आपके व्यंजन में भी वही होमवर्क है। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, तो हर पेज में ऊपर में दिए गए हैं। पहला वर्ण लिखकर चित्रों के नाम को पूरा करना। अब ये क से कमल, तो एक या दो मैं बता दे रही हूँ। क से कमल, ये वाला क को लिखना है। ये वाला खा से खरगोश, यहाँ लिखना है खा से खरगोश। ठीक है, ग से गमला, तो ये वाली ग से गमला लिख दी हूं मैं। तो ये है बच्चों आपका होमवर्क। कहाँ तक है बच्चों homework? Twenty two four twenty one. कुछ नहीं करना है, बस काखा गाघा से रिलेटेड है जो आपने पढ़ लिया है। तो ये आपके पेज नंबर फाइव से होमवर्क है, जब तक कि आपके ज्ञा नहीं आ जाते हैं। अभी तक आपके ज्ञा आए हैं, नहीं आए हैं, यहाँ भी ज्ञा आए हैं, नहीं आए हैं। ये रहा, यहाँ पर आपके क्या तक आ चुके हैं। तो पूरे इस पिक्चर तक आपको होमवर्क बनाना है। ठीक है? Twenty two four twenty one okay, यहाँ पर भी क्या है होमवर्क आपके? फोर में twenty two four twenty one H W twenty two four twenty one ठीक है? तो जब तक ज्ञान नहीं आ जाते, तब तक आपके क्या है? होमवर्क रहेंगे। यानी कि पेज नंबर क्या है पेज नंबर आपके? एट ओके तो पेज नंबर एट तक होमवर्क है आपके चैप्टर सिक्स तक। ओनली व्यंजन के ही हैं। ठीक है? तो बच्चों, ये है आपका होमवर्क आप इसको अच्छी तरह से पढ़िएगा। और यहाँ पर आपके क ख ग घ आ आ लिखे हुए हैं, स्वर और व्यंजन। ठीक है? संयुक्त अक्षर भी होते हैं। संयुक्त अक्षर क्या हो गया आपके? अक्षा, त्र, ज्ञा, स्र, ढ, और ये क्या है? अड़ा और ढ। ठीक है? तो अन्य वर्ण में ये दो आते हैं, स्र आपके जो हैं, स और र आपके क्या हैं? ये संयुक्त अक्षर में आते हैं। संयुक्त अक्षर का मतलब होता है दो अक्षर से मिलके कोई तीसरा अक्षर बनना। ठीक है? त और र मिलके बनता है त्र, ज और ज्ञ मिलकर के बनता है ज्ञ, स और र मिलके बनता है स्र। ये ये क्या है? अन्य वर्ण है। ये क्या है? अंगा और ये ढ। ठीक है? ये अड़ा है और ये ढ वाला है। ठीक है? तो आपको इसको अच्छी तरह से प्रैक्टिस करनी है और आपके होमवर्क यही है। तो ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। हम लोग आगे नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके बच्चों आई होप कि आप लोग सारा होमवर्क कर लेंगे। बहुत इजी है, क ख ग घ ही है। ठीक है, जो स्वर और व्यंजन आप पढ़े हो, बस वही होमवर्क है। तो फ़िलहाल बच्चों, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में वापस आप अपने नैन्सी मैम के साथ मिलोगे। ओके बच्चों bye bye and take care.